ऑलराइट भाइयों, अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार से नीचे है तो आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा कि दो बेस्ट फोन जो कि आपको पच्चीस हज़ार से नीचे देखने को मिल जाते हैं, तो उनका आप डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। Realme का 11 Pro Plus जो 200 मेगापिक्सल का कैमरा देता है, वहीं आपको OnePlus का Nord CE 3 जो कि आपको 50 मेगापिक्सल का सोनी का कैमरा देता है। दोनों के प्रोसेसर ऑल ओवर भाई डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं कि अगर आपका पच्चीस हजार से नीचे फोन लेना है तो दोनों में से कौन सा फोन आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही फोन्स के प्राइस और वेरिएंट की। Realme आपको दो सौ छप्पन जीबी का स्टोरेज देता है बेस वेरिएंट में, लेकिन आपको एक सौ अट्ठाईस जीबी मिल जाता है आपको OnePlus में, और दोनों ही फोन आपको देखने मिलता है सत्ताईस हजार में Realme और सत्ताईस हजार में OnePlus देखने को मिलता है। बट अगर आप सेल के ऊपर लेते हो तो आपको जो Realme है वो आपको पच्चीस हजार में देखने को मिलेगा, वहीं आपको OnePlus तेईस हजार में देखने को मिल जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट बात करते हैं डिस्प्ले की। भाई कौन से फोन की डिस्प्ले ज्यादा बेटर है? तो भाई डिस्प्ले में भाई बड़ा सा डिफरेंस दोनों में ही नहीं है। 6.7 इंच फुल HD plus 120 hertz की डिस्प्ले दोनों में ही है, पर जो डिफरेंस है वो ये है कि भाई Realme देता है आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले, लेकिन सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको यहाँ पे OnePlus में देखने को मिलती है। तो भाई जिनको भी कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले पसंद है वो भाई Realme की ओर जा सकते हैं। बट भाई जो दोनों फोन्स की डिस्प्ले दोनों में ही कोई भी डिफरेंस ज्यादा बड़ा नहीं है। कर्व्ड जिनको पसंद है भाई कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले वो भाई Realme वाला फोन बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करता हूं भाई सबसे मेन चीज कैमराज की। अगर देखा जाए कैमरा में तो यहाँ पे आपको Realme देता है 200 मेगापिक्सल का OIS camera, 8 megapixel का वाइड एंगल और उसी के साथ 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, 32 मेगापिक्सल की सेल्फी आपको देखने को मिल जाती है। तो भाई 200 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा एक बहुत बड़ा नंबर है। बट अगर वहीं देखा जाए OnePlus में तो 50 मेगापिक्सल OIS Sony का IMXI 890 का सेंसर देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल वहीं अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसर के साथ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिलती है। तो ये जो नंबर का गेम है भाई ये Realme अच्छे से भाई आपको पता ही होगा खेलना जानता है। 108 मेगापिक्सल, 100 मेगापिक्सल, 200 मेगापिक्सल। लेकिन अगर डिटेल देखी जाए हर चीज में आपको शार्पनेस, फोटोज, ब्राइटनेस, HDR, जो ऑल ओवर जो पैकेज आएगा, जो वीडियोज अच्छी देगा आपको, फोटोज अच्छे देगा, वो आपको OnePlus में बेटर मिलेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं भाई बैटरी की, तो दोनों ही फोन्स आपको आराम से सात घंटे का बैटरी बैकअप दे देते हैं। बड़ी बैटरी आपको दोनों में ही देखने को मिलती है, पांच हजार एमएच की बैटरी है। दोनों के साथ में आपको इनबॉक्स चार्जर देखने मिलेगा। Realme आपको देता है सौ वॉट का, वहीं आपको अस्सी वॉट का देखने को मिलता है सपोर्ट OnePlus के साथ में। तो भाई फास्ट चार्जिंग में भी कोई भी कमी नहीं है, बेस्ट है दोनों में। बट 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 एक बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाता है जब बात होती है भाई प्रोसेसर की, गेमिंग की, परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पे भाई एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। Realme आपको जो प्रोसेसर देता है वो है MediaTek Dimensity 7050, नौ फाइव जी बैंड के साथ में देखने को मिलते हैं और साढ़े पांच लाख के करीब इसके एंटूटू स्कोर आते हैं। तो मतलब पच्चीस हजार से नीचे ये वाला प्रोसेसर भाई कहीं ना कहीं कमजोर है। लेकिन वहीं आप OnePlus की बात करते हो, यहाँ पे आपको नया प्रोसेसर देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन का 782G, ये आपको ऑलमोस्ट सात लाख के करीब एंटूटू स्कोर देता है और नौ फाइव जी आपको इस फोन के साथ में भी देखने को मिल जाते हैं। तो अगर दोनों को कंपेयर करें तो Realme में साढ़े पांच लाख के एंटूटू स्कोर है, यहाँ पे आपको सात लाख के एंटूटू स्कोर देते हैं OnePlus में।
तो दोनों में ही अगर देखा जाए तो क्लियर विनर जो है परफॉर्मेंस में, गेमिंग में, वो आपको वन प्लस देखने को मिलेगा। उसी के साथ में भाई कुछ अदर स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो भाई दोनों ही फोन्स में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और चार्जर साथ में देखने को मिल जाएगा। एक डिफरेंस है वो भी आपको बता देता हूं, रियलमी में आप दो सिम लगा सकते हो लेकिन मेमोरी कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन हाइब्रिड स्लॉट आपको वन प्लस में मिलता है, मतलब कि दो सिम लगा सकते हो, नहीं तो आप एक सिम और एक मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो। तो भाई मेमोरी कार्ड का ऑप्शन आपको वन प्लस में मिलेगा, रियलमी में नहीं है। ऑल राइट, तो भाई अब आते हैं लास्ट ओपिनियन पे कि कौन सा फोन आपको बाय करना चाहिए। देखो सबसे पहले मैं आपको अपने बजट से शुरू करता हूं बीस हजार से। अगर आपको कर्व डिस्प्ले वाला फोन लेना है, क्योंकि एक रियलमी है जो कर्व डिस्प्ले के साथ आता है, तो भाई प्रो प्लस की जगह आप प्रो लेते हो वो आपको बीस हजार इक्कीस हजार में देखने को मिल जाता है, तो वो ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करेगा। बट अगर आपको पच्चीस हज़ार के नीचे एक best value for money phone चाहिए तो definitely OnePlus Nord CE 3 एक बेस्ट फोन रहेगा। तो दोनों का ही कंपेयर करें रियलमी और वन प्लस, तो भाई वन प्लस यहाँ पे क्लियर विनर है। तो भाई इतना ही था इस वीडियो में। I hope कि भाई आपके लिए ये वाली वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। जय हिंद, वंदे मातरम।